वशिष्ठ जी बोले, हे राम जी, यह सब जगत ब्रह्मरूप है, पर नाना प्रकार मलिन रूप जो भासता है सो मलिनता सत नहीं। जैसे तरंग के समूह समुद्र में फुरते हैं, सो मलिनता रूप धूल नहीं, वही रूप है। वैसे ही आत्मा में जगत कुछ कलंक नहीं है, वही रूप है। जैसे अग्नि में उष्णता अग्नि रूप है, तैसे ही आत्मा में जगत आत्मा रूप है, भिन्न नहीं।
ज्यो तिल माही तेल और ज्यो चकमक में आग, त्यों ही तेरा ईश्वर तेरा ब्रह्म तुझ माही, तेरा साईं तुझ माही, जाग सके तो जाग। तो सर्वत्र वो परमात्मा परब्रह्म आत्मदेव सर्वत्र रमण कर रहा है। रग रग में रोम रोम में सर्वत्र वही है। लेकिन सत्पुरुषों के संग से और वेदांत शास्त्र के श्रवण से, भगवत ध्यान से और उपासना से ये अनुभव में आता है। इसलिए सत्संग की, महापुरुषों के संग की ये महिमा बड़ बलियारी है कि सहज में ही जो कितना तीर्थ करो, व्रत करो, दान करो, न जाने कितनी कितनी मजूरी करो, उसके बाद जो चीज मिलती है वो महापुरुषों के संग से सहज में मिल जाती। ये बलियारी है। हाँ,
जिसको परमार्थ बोध प्राप्त होता है और जिसका मन शांत होता है, वह ज्ञात ज्ञेय पुरुष मोक्ष उपाय की वाणी के पार प्राप्त होता है और संसार रूपी अविद्या मल उसको नहीं भासता। वह केवल अद्वैत सत्ता देखता है। जब तक मैं और उपदेश राम जी को न करूंगा तब तक इसको विश्राम न होगा। जो अर्ध प्रवृत्त है उसको सब ब्रह्म ही कहना नहीं शोभता, क्योंकि उसका चित्त भोगों से सर्वथा व्यतिरेक नहीं हुआ। सर्व ब्रह्म के वचन सुन के वह भोगों में आसक्त होगा, जो नाश का कारण है। जिसको परम दृष्टि प्राप्त हुई है उसको भोग की इच्छा नहीं उपजती। इसमें सर्व ब्रह्म का कहना राम जी को सिद्धांत काल में शोभेगा।
गुरु को शिष्य के प्रति प्रथम सर्व ब्रह्म कहना नहीं बनता। प्रथम शम दम आदि गुणों से शिष्य को शुद्ध करे, फिर सर्वब्रह्म शुद्ध तू है ऐसे उपदेश करे तो उससे वह जाग उठता है। वशिष्ठ जी बोले, हे राघव, कलना रूप कलंक ब्रह्म में है वा नहीं है, यह मैं तुमसे सिद्धांत काल में कहूँगा। ब्रह्म सत्ता सब शक्ति रूप सर्वव्यापक है और सब उसी में रचे हैं। जैसे इंद्रजाली विचित्र शक्ति से अनेक रूप रचता है और सत्य को असत्य और असत्य को सत्य कर दिखाता है, तैसे ही आत्मा मायावी परम इंद्रजाली अघटन घटना है। अर्थात जो न बने उसको भी बनाती है। वह अपनी शक्ति से पहाड़ को गड्ढा करता है, बेल में पाषाण लगता है और पाषाण में बेल लगता है। वन की पृथ्वी को आकाश करता है और आकाश को पृथ्वी करता है और आकाश में वन लगाता है। जैसे आकाश में गंधर्व नगर भासता है, वन को आकाश करता है। जैसे पुरुष की छाया आकाश हो जाती है और आकाश को पृथ्वी भाव प्राप्त करता है। जैसे रत्न की कंदरा पृथ्वी पर हो और उसमें आकाश का प्रतिबिंब पड़े। हे राम जी, यह विचित्र रूप दृष्टि जो तुमसे कहा है, सो शुद्ध अव्यक्त तत्व अचैत्य चिन्मात्र में जो चेतनता का लक्षण जानना है, उसी ने रचा है। और कैसे रचा है कि वही चित्त संवेदन फुरने से जगत रूप होकर भासता है। उसमें सब प्रकार और सर्वरूप वही है जो एक रूप अविद्यमान है। तो हर्ष, शोक और आश्चर्य किसका मानिए? यह अन्यथा कोई नहीं, एक रूप है। इसी कारण हमको समता भाव रहता है और हर्ष, शोक, आश्चर्य और मोह नहीं होता। ममता और चपलता आदि विकार हमको कोई नहीं होता और ऐसे हम कदाचित जानते ही नहीं। देश, काल, वस्तु, जगत अवसान को प्राप्त हो भासते हैं और उनका विपर्यन होना भी भासता है, पर वह स्वभाव में स्थित है, क्योंकि यह दृश्य उनको अपने स्वरूप का आभास फुराता है।
जो कुछ दृश्य प्रपंच है वह सत्य चित्त संवित की स्पंद कला से स्फुरता है और नाना प्रकार के देश, काल, क्रिया और द्रव्य होकर भासता है। उसको आत्मसत्ता किसी यत्न से नहीं रचती, बल्कि स्वाभाविक ही फुरने से फुरते हैं। जैसे समुद्र तरंगों को किसी यंत्र से नहीं उपजाता और लीन करता, स्वाभाविक ही चमत्कार फुरता और लीन होता है, तैसे ही आत्मा में स्वाभाविक ही सृष्टि फुरती है और लय होती है। जैसे समुद्र और तरंग में कुछ भेद नहीं, तैसे ही आत्मा और जगत में कुछ भेद नहीं, वही रूप है।
बुलबुले को पानी से अलग करके दिखाओ, इनाम होगा क्या? तरंग को, बुलबुले को पानी से अलग नहीं कर सकते, गहनों को धातु से अलग नहीं कर सकते, कपड़े को तंतु से अलग नहीं कर सकते, तंतु को कपड़े से अलग नहीं कर सकते, प्रकाश को सूर्य से अलग नहीं कर सकते, ज्ञान को गुरु से अलग नहीं कर सकते, ऐसे ही जगत को परमात्मा से अलग नहीं कर सकते। घड़े को <clears throat> मिट्टी के घड़े, मिट्टी से बने घड़े को घड़े से अलग नहीं कर सकते, पीतल के बने घड़े को पीतल से अलग नहीं कर सकते, गहनों को धातु से अलग नहीं कर सकते, कपड़े को तंतु से अलग नहीं कर सकते, गुरु को ज्ञान से अलग नहीं कर सकते, सूर्य को प्रकाश से अलग नहीं कर सकते। ऐसे ही जगत को परमात्मा से अलग नहीं कर सकते। वो सब आत्म स्वरूप है, चैतन्य स्वरूप है, लेकिन अज्ञान के कारण नाना भासता है, अलग अलग है एक ही, लेकिन भिन्न भिन्न प्रतीत होता है। इसी को बोलते हैं भ्रांति। तो आत्मज्ञान से वो भ्रांति जब निवृत्त हो जाती है, फिर तो आनंद ही आनंद। अज्ञान हट गया तो भ्रांति हट गई, भ्रांति हट गई तो मौज ही मौज। चिंता किए से दुख हो, चिंता बुरी है आपदा।
ऐसा जिसे निश्चय हुआ सो क्यों करे चिंता भला। चिंता नहीं करता कभी, होता न व्याकुल चित्त है, रहता सुखी हर हाल में, होता तुरंत ही शांत है। नहीं देह मैं, नहीं देह मेरा, हूँ शुद्ध हूँ मैं बुद्ध हूँ, कूटस्थ हूँ निसंग हूँ, नहीं देह से संबंध हूँ। ऐसा जिससे निश्चय हुआ फिर क्या उसे एकांत है। बस्ती भले जंगल रहे होता तुरंत ही शांत। बस्ती में डाल दो, जंगल में डाल दो, भीड़ में रख दो, कहीं रख दो, उसे विक्षेप नहीं होता। અહીંયા સારું છે, અહીંયા નથી, અહીંયા રહેવું જોઈએ, અહીંયા નથી સારું, આનો સ્વભાવ સેટ થાય છે, આનો નથી થતો। बोलो, दो रुपए का किराया था उस समय। लीलाशाह बापू रेलवे स्टेशन के बाहर कूली होते ना, उन्होंने कमरा लिया। तो पंद्रह कूली थे। कितने थे? पंद्रह। दो रुपया महीने का एक आदमी का किराया भाड़ा, तो तीस रुपये भाड़ा हुआ। तो और वो मांग रहा था बत्तीस रुपए। तब एक जन कम पड़ रहा था। लीलाशाह बापू वहां से पसार हो रहे थे। वो बोले कि मैं बत्तीस से कम तो दूंगा नहीं। लीलाशाह बापू बोले चलो पंद्रह तुम, सोलहवां मैं, एक मैं ही रह लेता हूं तुम्हारे साथ। दो रुपए थमा दिए। बत्तीस रुपए पर मंथ सोलह जने, पंद्रह तो वो कूली, सोलह वे लीलाशाह बापू महीना रहे उन कूलियों के बीच। वो कभी बीड़ी पीते, कभी कुछ करते। वो लीलाशाह बापू को विक्षेप नहीं हुआ। बोलो कैसी क्षमता है, कैसी स्थिति है, सोचो। एक ही कमरा, उसमें पंद्रह लोग कूली, बड़ा हॉल जैसा होगा कमरा, सोलहवें लीलाशाह बापू, दो रुपया रेंट पे महीना भर रहते रहे। बताओ कैसी स्थिति है, कैसे तोलोगे इस महापुरुषों को, कूलियों के बीच रहे।
અને આપણે દુનિયાભરના નખરા।
हम्म।
અહીંયા આમ નથી, અહીંયા એમ નથી, उधर ऐसा है, इधर ये है, वो है। उन्होंने तो बहाने नहीं मारे। कितना मन कैसा विलक्षण रहा होगा। क्या उनको रहने खाने की तकलीफ थी क्या? दो रुपया दे के किराए के उसमें कोठरी में रहे। मौज है महापुरुषों। એ જેવી પોઝિશનમાં રહેતા હતા એના કરતા તમને અમને બધાને સારું છે। बहाने मारने हो तो फिर तो स्वर्ग में मिले तो वहां भी नुक्स ढूंढेगा। वैकुंठ में जाए तो भी यहाँ આવું છે અહીંયા તેવું છે, वो मन बनाएगा उसको। ये बात है। हाँ। हम्म।
आत्म तत्व ही अपने आप में स्थित है। जब उसमें स्थित होता है तब फिर दीन नहीं होता। जो पुरुष दृढ़ विचारवान है वो भोगों से चलायमान नहीं होता।
कितनी आंधी तूफान बरसात है वो आ जाए तो पर्वत को क्या फर्क पड़ता। ऐसे ही कितना मान अपमान विरोध इल्जाम कलंक फलाना ढिंगना कितना हो जाए, ज्ञानी का चित्त में वही शांति समता रहती। મેરુ તો ડગે પણ જેના મનડા ના ડગે। हाँ
जो अज्ञानी है और विचार से रहित मूढ़ है उसको भोग ग्रस लेते हैं।
हाँ, अज्ञानी है उसको भोग ग्रस लेते, भोगों को सुख रूप मान के उसी भोगों में जीवन खराब कर देगा पूरा। और भोगों से तृप्ति तो कभी होती नहीं। कितना खा लो, कितना पी लो, कितना संसार के भोग भोग लो, उससे तो कभी तृप्ति मिलने वाली भी नहीं है। संतुष्टि अभी भी नहीं है और बाद में भी मिलेगी नहीं। जब जब जिसको भी तृप्ति मिली है वो आत्मा से मिली है, सत्संग से मिली है। तो योग में तृप्ति है, भोग में नहीं है। कितना ही अच्छा अच्छा पहन लो और उससे अच्छा मिल जाए, ये आकांक्षा बनी रहती है। लेकिन योग, योग में जीवन हो गया तो उसमें संतुष्टि और तृप्ति, खुद भी तृप्त और उसके संपर्क में आने वाले भी तृप्त, और भोगी खुद भी अतृप्त, उसके संपर्क में आने वाले भी अतृप्त। ये कायदा है। हम्म।
जिसको सर्व आत्मा भासता है,
सर्व आत्मा, सर्व ईश्वर, ब्रह्म, उसका दुश्मन क्या बिगाड़ेगा? करते रहो, अभी जितना करते हो उससे लाख गुना कर लो, लेकिन उसको तुम दुखी नहीं कर पाओगे, परेशान कर पाओगे, दुखी नहीं कर पाओगे। उसके लिए अज्ञान चाहिए नेसेसरी।
दुख के लिए अज्ञान जरूरी है। वो कैसे भी परिस्थिति है उसको पॉजिटिव ले लेगा। वाह वाह, ये भी मेरे परमात्मा ने कुछ मेरे कल्याण के लिए, मेरे हित के लिए, मंगल के लिए भेजा है। धीरो न द्वेष्टि संसारम, धीर पुरुष संसार से द्वेष नहीं करता। आत्मानम न दीक्षति, हर्षम अम हर्ष विनिर्मुक्तो समृतो न च जीवति। अष्टावक्र बोलते, वो जी भी नहीं रहा, मर भी नहीं रहा, न द्वेष करता है, न हर्ष करता है, न अमर्ष करता है। हर्ष द्वेष दोनों से रहित ऐसा परमात्मा का ज्ञान वाला शोभा पाता है। हम्म।
जिसको सर्व आत्मा भासता है वह सम्यकदर्शी पुरुष कहाता है, वही मुक्त रूप है। हे राम जी, विवेकी पुरुष को जो भोग निकट आ प्राप्त होते हैं तो भी उनकी इच्छा नहीं करता, क्योंकि उसको उसमें अर्थ बुद्धि नहीं। जैसे चित्र की लिखी हुई सुंदर कमलिनी के निकट भंवरा आन प्राप्त होता है तो भी उसकी इच्छा नहीं करता। हे राम जी, सुख दुख की प्राप्ति और निवृत्ति में इच्छा तब तक होती है जब तक देहाभिमान होता है। जब देहाभिमान निवृत्त हुआ तब कुछ इच्छा नहीं होती।
देहाभिमान गलिते, के जिसका देहाभिमान गलित हो गया। विज्ञाते परमात्मनि, जिसने परमात्मा का ज्ञान ठीक से पा लिया। यत्र यत्र मनो जाति तत्र तत्र समाधि, जहां मन जाए वहां समाधि, समाधि का सुख। पर ऐसा नहीं कि भगवान में मन जाए, अरे उसका ये काम हो गया, देहाध्यास गलित हो गया, परमात्मा को जान लिया, फिर मन बाधित हो जाता है, फिर इधर लगो इधर न लगो, ये नहीं रहता ना उसको कोई फिर कर्तव्य है ना प्राप्तव्य है। करना पाना ज्ञानी के लिए नहीं है। तो बोले नहीं करना पाना तो इतना सारा क्यों करते? वो विनोद मात्र है। सहज कर्म, सहजो। हम्म।
हे राम जी, ममता करके दुख होता है जब रूप को नेत्र देखता है।
सड़क से जाते हो तो कितने लोग पसार होते हैं, लेकिन जिनसे ममता होती है उन्हीं के प्रति लगाव होता है। ये मेरा मिलने वाला गया और ये मेरा दुश्मन गया। और जिनसे कोई लेना देना नहीं हो, कितने आओ कितने जाओ तुम्हें क्या।
कितने आओ कितने जाओ, कोई लेना देना नहीं। जब ममत्व है वहीं सुख या दुख, लगाव या नफरत वहीं होती। हम्म।
हे राम जी, ममता करके दुख होता है। जब रूप को नेत्र देखता है तब उसको इष्ट मानकर प्रसन्न होता है और अनिष्ट मानकर द्वेष करता है। जैसे बैल भारवाहक की चेष्टा करता है, उसको लाभ और हानि कुछ नहीं, और जिसको उसमें ममत्व होता है वह लाभ हानि का हर्ष शोक करता है। तैसे ही ममत्व से जीव इंद्रियों के विषय में हर्ष शोकवान होता है। जैसे गदर्भ कीचड़ में डूबे और राजा शोक करे कि मेरे नगर का गदर्भ डूबा है, तैसे ही ममत्व करके इंद्रियों के विषय में जीव दुख पाता है। नहीं तो गदर्भ कीचड़ में डूबे तो राजा का क्या नष्ट होता है। हे राम जी, यह इंद्रिया तो अपने विषयों को ग्रहण करती है और इनमें जीव तपायमान होता है, सो ही आश्चर्य है। जिन विषयों की जीव चेष्टा और इच्छा करते हैं सो क्षण में नष्ट हो जाते हैं। हे राम जी, जो मार्ग में किसी के साथ स्नेह हो जाता है तो ममत्व और प्यार से दुख होता है। जो देह में ममत्व करेगा उसको दुख क्यों न होगा। चाहे कैसा ही बुद्धिमान हो या शूरमा हो तो भी संग के बंधन बंधवान होता ही है। अर्थात इंद्रियों के विषयों का अहम भाव ग्रहण करेगा तो उनके नाश होने से वह भी नष्ट होवेगा। जिन नेत्रों का विषय रूप है सो नेत्र साक्षी होकर रूप को ग्रहण करता है। और जीव ऐसा मूर्ख है कि औरों के धर्म आप में मान लेता है और उनमें तपायमान होता है। जैसे ब्रह्म दृष्टि से आकाश में मोर पुच्छव्रत तरुवरे और दूसरा चंद्रमा भासता है, तैसे ही मूर्खता से जीव इंद्रियों के धर्म अपने में मान लेता है। जैसे इंद्रियों का साक्षी होकर जीव विषयों को ग्रहण करता है, तैसे ही चित्त भी अभिमान से रहित साक्षी होकर ग्रहण करे तो राग द्वेष से तपायमान न हो। जैसे जल में चक्र तरंग फुरते दृष्टि आते हैं, तैसे ही इंद्रियों में और इंद्रियां फुर आती हैं।
आधार आधेय से इनका संबंध होता है और चित्त इनके साथ मिलकर व्याकुल होता है। रूप, इंद्रिय और मन इनका परस्पर भिन्न भाव है। जैसे मुख, दर्पण और प्रतिबिंब भिन्न भिन्न असंग है, तैसे ही यह भी भिन्न भिन्न असंग है, परंतु अज्ञान से मिले हुए भासते हैं। जैसे लाख से सोने, रुपए और चीनी का संयोग होता है, तैसे ही अज्ञान से रूप, अवलोक और मनस्कार का संयोग होता है। जब ज्ञान अग्नि से अज्ञान रूपी लाख जल जावे, तब परस्पर सब भिन्न भिन्न हो जाते हैं और फिर किसी का दुख सुख किसी को नहीं लगता। जैसे दो लकड़ी का संयोग लाख से होता है, तैसे ही अज्ञान से विषय, इंद्रियों और मन का संयोग होता है और ज्ञान रूपी अग्नि से जब बिछुड़ जाते हैं तब फिर नहीं मिलते। जैसे माला के भिन्न भिन्न दाने तागे में इकट्ठे होते हैं, तैसे ही देह और इंद्रियों में अज्ञान से मेल होते हैं और जब विचार करके तागा टूट पड़े तब भिन्न भिन्न हो जावे, फिर न मिले। हे राम जी, जिन पुरुषों को आत्मविचार हुआ है वे ऐसे विचारते हैं कि हमको दुख देने वाला चित्त था और चित्त के नष्ट हुए आनंद हुआ है। जैसे मंदिर में दुख देने वाला पिश।
जितने भी साधन भजन सत्संग है वो चित्त को निग्रह करने के लिए है, और जितना महापुरुषों के सानिध्य से सत्संग से जितना चित्त वश में होता है, अन्य साधनों से बहुत परिश्रम से वश में होता है। इसलिए सत्संग, ध्यान, योग, उपासना ये चित्त का निग्रह करने का सबसे सरल और ठोस साधन है। नारायण हरि ओम ओम ओम।
मुझे लागी लगन लगन लगन, मुझे लागी लगन लगन लगन, मुझे लागी लगन साईं नाम की, मुझे लागी लगन साईं नाम की।